कि जहें दोस्तों मैं अमजड़ खान खान इस्वरीच सेंटर के यूटूब आपका स्वागत करता हूं दोस्तों आज इतिहास और आर्ट से सम्बंधित जानकारी आपको उन देंगे हम इसमें इतिहासिक बाते भी होंगी कला की बाते भी होंगी यानि इतिहास वालों के करते हैं इसमें इतिहास और कला की जैनकारी हम को मिलती है तो उनमें सबसir पहले आज हम लोग शुरू करते हैं आत्यास्तिتव अर्टशास्त तो अर्टशास्त्र की रशना सभी लोग जानते कि अर्टशास्त की रशना अगर विकल पाता है कुछ इस तरह से उस तरह से विकल पाता है कि अर्ष साथ की रशना किसने की है और विकल दिया आता है कि कौटल के फिर नंबर दो देते हैं चालक कर चालक नंबर तीन देते हैं विष्णू गुप्त विष्णू गुप्त और नंबर देते हैं कुटल कि चार ABCD या एक दो तीन चार करके इस तरह से अगर कोश्चन आता है कि अर्षाथ की रचना किस नहीं की है तो आप देखो कि तो देखते ही को गया रही है तो कोश्चन गलत है क्योंकि चाड़ा की नाम विश्लुगुत का भी नाम है कॉटल भी नाम मिलता ह और कुटल भी नामिनी का है तो ऐसी स्थिती में कोश्चन क्या दिया कि उस पर ध्यान देना है कोश्चन पूछा गया है कि अर्थशास्त की रचना किस नहीं की है तो अर्षास्त की रचना मुख रूप से जो की थी वह विश्लुगुत ने की थी विश्लुगुत इनका व वास्तिक नाम विश्रु गुप्त था और इन्हों ने इसी नाम से अर्थशास्त की रचना की थी कौटिल मत लगाईएगा नचाड़क लगाईएगा अगर विकल में विश्रु गुप्त नहीं है या एकी नाम कोई दियो तो हम लगा सकते हैं कि इसका सही अंसर कौटिल भी ह सकता है चाड़एगे हो सकता है थी क्या तो वास्तों में अर्थशास्त के जो रचना का थे इनका विश्रुक नाम था उनका नाम हीम चळ्रक अभीधान., चिंतामरी में था हेम चंद्र के अभीधान चिंता मणी में इनके दिखे कितने नाम मिलते हैं तो मैंने चार नाम आपको बता लिए एक दो तीन चार नाम इनके ही हैं तो एक नाम है कोटिल दूसरा चारक विश्रुगुप्त कुटल इसके बाद पाच्वा नाम द्रामिल छटा नाम पच्छिल स्वामी पच्छिल स्वामी साथ्वा नाम साथ्वा नाम अंगुल आठ्वा नाम मलीनाथ और नवा नाम इनका मिलता है वात्स्यायन एक किसमे मिलता है किस दूस्तट में हेमचन की अभिदान चिंता मरी में इनके कितने नाम मिलते हैं तो कहेंगे नौ नाम मिलते हैं कौन कौन से कौटिल चारक विश्रुगुप्त कुटल द्रामिल पच्छिल स्वामी अंगुल मलीनाथ वास्यायन एक बार PCS में कोशन पूछा गया था उसमें शायद ये विकल था कि ये किसका नाम है तो वो नाम था चारक याने विश्रुप्त कौटिल का नाम ये मिलता है अब हो सकत कि किस तुष्टक में इसका उलेक मिलता है तो इस तरह से अर्शासिके रचना करने वाले आप भूभ्यान एक आर तो आर्शास्त के रचनाकार आभी हमने आपको बताया कि और शास्त के रचनाकार जो है उनका नाम क्या है उनका नाम byашon aka विश्वू गुप्त और विश्वू गुप्त ने जो आर्ट शास्त की रचना रचना विश्रू गुप्त ने की थी और विश्रू गुप्त ने जो अर्शाथ की जो रचना की है यह मौरकाल में की थी इन्होंने से मौरकाल से पहले कैसकते यह लेकिन पूर्टएया जो तयार हुई है वो मौरकाल भी ही तैयार ग्रंथ माना जाता है भारत का पहला राजनीतिक ग्रंथ माना जाता है जो जो नीती शास्त्र पर जो नीती शास्त्र पर पर आधारित है जो नीती शास्त्र पर आधारित है ठीक है ध्यान लखेगा यह भारत का पहला राजनीतिक ग्रंथ माना जाता है जो नीती शास्त्र पर आधारीद है बहुत इंपॉर्टेड यह ग्रंथ है इस ग्रंथ में अर्थशास्थ के ग्रंथ में मौर काल मौर कालीन मौर कालीन व्यवस्था का उल्लेख मिलता है जिसमें राजनीतिक राजनीतिक परशासिनिक समाजिक और अर्थ विवस्था का उल्लेख मिलता है मौर कालीन राजनीतिक विवस्था परशासिनिक विवस्था समाजिक विवस्था और अर्थ शास विवस्था का उल्लेख मिलता है जिसमें इसकी रचना जो करने वाले थे वो विशुड़ गुप्त ने पूरी विवस्था का उलेक किया है इसके साथ साथ इसमें कुछ खंड शुड़ों को और उपकरण के रूप बाटे गए आईए देखते कौन-कौन से हैं कौन-कौन से हैं इसमें जो बाटे गए हैं इसमें यानि विशुड़ गुत ने जो इसमें इसका इभाजन किया इनी शुरोक के बारी मताया है कि इसमें जो शुरोक मताया इसके बाद इसका अधिकरण Bachelor कि मतलब होता है किने क्खंड के इसमें इसमें 15 खंड हैं और उपकरण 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 का मतलब होता है इसके उपखंड उपखंड यानि खंडों के खंड यानि उपखंड की संख्या जो है इसमें 180 बताएगी तो अर्थशास्त्र की जो इसका जो अर्थ है अर्थशास्त्र का जो अर्थ है इसका आर्थ होता है इसका अर्थ अर्थ होता है धन का अध्यन का अर्थ यह होता है इसे customers 6 श्रोड का उल्ले किया गया है अधिकराउखंड यानि 15 खंडों का उल्ले खै아ई और कोоры बात करते श्काने 180 उक्षड़ हैं इसमें पूरी इजलोग में पूरी मौर्खाली विवस्था व्लेख दिया गया है तो अर्तशास्थ की जो विशयवस्तू है इसकी विशयवस्तू विशयवस्तू इसकी युनानी दार्षिनिक युनानी दार्षिनिक अरस्टू अरस्टू की पॉलिटिक्स ग्रंथ और मैंक्यावली और मैंक्यावली का ग्रंथ प्रिंस से मिलती जुलती है कि अर्थशास की जो विशर वस्टू जैसी है वैसे ही विशर वस्टू हमें युनानी दार्षिनिक अरस्टू की पॉलिटिक्स ग्रंथ में और मैंक्यावली के प्रिंस ग्रंथ से इसकी मिलती जुलती है अब बात करते हैं कि वर्थवान का अर्थशास के जन्दाता कौन है अगर कोश्चन आता है कि वर्थवान के वर्थवान अर्थशास्त के यानी वर्थवान में अर्थशास्त के जन्दाता कौन है अब वर्तमान में अगर आता है कि वर्तमान में इसके कौन है तो सीधा सथा अप कंफ्यूज जाएंगे कि यार क्या लगा वे हम कोटिल है कि क्या है अगर वर्तमान क्यों लगा दिया वर्तमान के जो है तो कहेंगे एडम इसमित इसके जुने वह एडम इसमित इसके जंदाता दोस्तो एडम इसमित इसके जन दाता है तो आए अब बात करते हैं थोड़ा सी कला के बारे में कोटिल ने कला का उलिख किया है क्या उलिख किया है आईए मैं बताता हूं आपको कोटिल ने पहली बात धान रखेगा कि कोटिल यानि विश्रुगुप्त ने कला का उलिख किया है इनों ने जो कला का उलिख किया है कोटिल ने इनों ने बताया कला के दो भाग बताया है एक इनों ने बताया है ललित कला ललित कला और दूसरा इनों ने बताया है उद्योग कला उद्योग कला आपने पीछे पढ़ा होगा कि मैंने आपको बताया था कि ललित कला और उप्योगी कला ने पढ़ाया ना आपको ललित कला उप्योगी कला के अंदर उप्योग कला शब्द नाम उसकिया है तो ललित कला का नाम इनों में दिया था चारू कला चारू कला दिया था और उप्योग कला का नाम जो नहीं दिया था कारू कला कारू कला आप सवाल उड़ता है कि कारू और चारू शब्द सबसे पहले कौन यूज़ किया था तो चारू और कारू शब्द सबसे पहले इसने यूज़ किया था उसको मैं पीछे आपको बता चुका हूँ आपको बैवतार चुका हूँ कि पारेनी की अस्ट्या ध्याई में पारेनी की अस्ट्या ध्याई जो छटी शटाबडी इसापूर की पुस्तक है पारेनी की अस्ट्या ध्याई में सर पर्थम चारू और कारू शब्का उल्लेख हुआ है लेकिन उसके बाद अगा किसी ने यूज किया है तो वो किस ने किया है कौटिल ने यानि विशुड़ गुत ने किया है चलिए आगे मनों देते हैं हम अगले गरंग की बात करते हैं तो राश्तरंगड़ी की बात करते हैं राश्तरंगड़ी का अर्थ क्या है राश्तरंगड़ी का जो अर्थ है वो है आपका राजाओं की नदी राजाओं की नदी इसका जो भावार्थ है वो भावार्थ इसकी यह है कि राजाओं का इतिहा का इतिहास है या कह सकते हैं समय का परवहां समय का परवहां यह उल्लेख हमको मिलता है यह नहीं हम नहीं बताएं कि रास्तरंगडी का अथ है राजाओं की नदी इसका भावारत क्या निकलता है राजाओं का इतिहास है या इसको कह सकते हैं समय का परवाह यानि समय जो हमारा बीत रहा है वो रास्तरंगडी इसका हाथ बनता है इस तरह से रास्तरंगडी की जो रचना है रचना इसकी बारवी शताबदी में है हम सीधे सीधे बताएंगे 1149 से लेकर के 1149 इस्वी यानि राश्त्रंगडी की जो रचना है वो 12 projeto है बारवी शतापति में इसकी रचना की गयी है और जो रचना की गई है उसका अम एक्च्वल समय इसका बता देते हैं यह एक्च्वल इसका समय है ग्यारा सो सैटालीस से ग्यारा सो निचास में इसकी रचना करने वारे विक्ति का नाम था कल्हड क्या नाम था कल्हड कल्हड ने इसकी रचना की कल्हड ने जो इसकी रचना जो यूज किया था उनमें से जो इसका जो कल्हण द्वारा जो ग्यारा ग्रंत थे ग्यारा ग्रंत थे ग्यारा ग्रंथों में केवल एक ही ग्रंथ उपलब्ध है एक ही ग्रंथ ग्रंथ उपलब्ध है और उस उपलब्ध ठीक है उपलब्ध है उस ग्रंथ का नाम है नील मत प मत्र पुरां नील मत्र पुरां नील मत्र पुरां यह यह केवल यही गरंद उपलात है बाकी जो है दस गरंद जो है वो विलिप्थ हो चुके हैं जिसको ले करके जो है कल्हड में इसकी रचना की थी और कल्हड में जो रास्तरंगडी की रचना की है इस रास्तरंगडी में इ कश्मीर के इतिहास का वर्ण किया या है। कि मैं कश्मीर की विवस्था उसके इतिहास का वर्ण किया है। इसमें इन्हों ने जो किया है वो आद इतिहास से ले करके और म्त काली इतिहास तक कि कश्मीर के बनस्था है उसका उल्ले किसमें किया है कल्हण नहीं किया है और मैंने आपको बता है कि ये कल्लड की रास्तरंगडी जो है इस कल्लड की रास्तरंगडी में 6826 शुरोग हैं कितने शुरोग हैं कल्लड की जो रास्तरंगडी है इसमें शुरोग की बात करते हैं तो शुरोग की संख्या 78826 l副ंदी और इसमें परंग की बात करते हैं कि इतने तरंग है तो तरंग की बात करते हैं इन तरंगों की एक्रम बात करते हैं तो चौथा पाँचवा और छटा ठीक है यानी चार पाँच छे पिर साथ पिर आठ तो पहले इससे पहले हम लोग देखते हैं इसमें तरंगों की एक्रम बात करते हैं तो तरंग में कुल आठ तरंग हैं जिसमें से प्रथम तीन तरंग क की बात करते हैं फिस मादम चार पांच छे की बात करेंगे फिस साथ और आठ तरंगे यानि इनकी इनकी बात करेंगे ठीक है तो एक दो तीन तीन तरंगों में आध इतिहास से ले करके आध करके कश्मीर का उल्यप मिलता है इसमें जो यहां से लिक्श ऊत्वा nice अहां चार पॉंच से इन तीन तरंगों की बात करते हैं तो इन निवी मिलता है इसले हमें जो जो लेक मिलता है वो मिल तरंगों में इसका उल्लिग मिलता है आपका एक लोहार वंचल और इसमें हमको लोहार वंचल लोहार वंचल ठीक है ज्यान रखेगा और उत्पल वंचल दो वंचल इसका उल्लिग कश्मीर का कश्मीर का उल्लेक है तो वास्तों में जो कश्मीर का उल्लेक है जो उस राष्टरंगली के नुषार कश्मीर का जो वास्तु नाम था उसका नाम ता कश्मीर का प्राचीन नाम कश्मीर का प्राचीन नाम की एक प्राचीन नाम इसका हम Oui kashap का शेक मेरू तो कश्मीर का प्राची नाम उसका नाम मिलता है कश्षप मेरू उध्यान केगा इसका प्राची नाम कश्षप मेरू कश्मीर का प्राची नाम और कश्मीर के प्राची नाम को मिलता है कश्षप मेरू कौन थे कश्षप मेरू के ब्रह्मा के पुत्र रिशी मरीची का प तो अब आगे बात करते हैं तो इसमें जो में और क्या मिलता है इसमें हम एक चीज और देखने मिलता है कि जो कश्मीर का जो इतिहास लिखा था का लड़ में वो लिखा था 1147 अब 1149 से लेकर के 1449 से लेकर के 1470 का इतिहास इतिहास ग्यारा सो उनचास से लेकर के 1470 का इतिहास इसके आगे का इतिहास जो लिखा है वो लिखा है जोनराज ने जोन राज के बाद श्रीवर ने श्रीवर के बाद प्रागभट ने सबसे पहले किस दो निखा था इस स्टार्टिंग में मैंने आपको उताया कल्ण ने तो कल्ण ने इसके पहले रचना की थी बाद में इसका आगे तिहाँ से यहाँ से यहाँ तक कि जोन राज श्रीवर प्रागभट तो इस प्रकार से पूरी राश्तरंगड़ी के रचना करने वाले जो थे वो चाल लोग थे ध्यान लखेगा एक अकेली इंगाल ही लगाएंगे अगर कल्णा जोन राज श्रीवर वोपो सभी तो सभी टिक मारेंगे लेकिन अगर इन में से जोन राज देख लें तो हो सकता है कि जोन राज देखें किसने की सरी राश्तरंगी राश्तरंगड़ी को भारत की पहली एतिहासी कुस्तक मना आता है भारत की पहली एतिहासी कुस्तक प्रीज राश्तरंगड़ी क्या है यह भारत की पहली एतिहासी कुस्तक है यह पुस्तक या निक गरंथ है भारत का पहला एतिहासी क्या है तो कहेंगे राश्तरंगड़ी और राश्तरंगड़ी का अनुवाद अंग्रेजी भाशा में प्रंस्किस से इसका अंग्रेजी में अनवाद है इसका अंग्रेजी वे जो अनवाद किया था वो अनवाद करने वाले का नाम है आरल स्टाइन जिसने किया था आरल स्टाइन इसके अनवाद करने वाले का नाम है आरल इस्टाइन आरेल इस्टाइन किसके सायुक से पंडित गोविंद कॉल पंडित गोविंद कॉल पंडित गोविंद कॉल की सायता से आरेल इस्टाइन ने इसका जो अनुवाद किया था वो उन्नीश्य शताब्दी में किया था तो इस तरह से यह बह। उस्तक है तो दोस्तो आगे हम देखते हैं बुद्रा राच्छास अगि आगे में बात करते हैं मुद्रा 6 की बात करते हैं तो मुद्राराच्छास की रचना चौथी शताबदी में चौथी शताबदी इसी में इसकी रचना की थी और इसके जो टीका कार थे तीका कार वो थे धुंडी राज है। धुंडी राज। धुंडी राज। इसके जो टीका कार थे वो धुंडी राज। ध्यान रखेगा। कि इसकी डुटीका कार थे वो धुंडी रास्ते हैं कि इस मुद्रा राच्छत में मौर काल में यानी चंद्रकुप्त मौर चंद्रकुप्त मौर और प्लस कोटिल के उलेक के साथ साथ नंदवंश का पतन नंदवंश का पतन तथा मौर कालीन मौर काल की इस थापना का उलेक मिलता है इसमें मुखरूप से ध्यान रखेगा नंदवंश का पतन यहीं मौर काल से पहले जो वज था वो नंदवंश का पतन तहीं यानी घंणानंद की कि चंगुत मौर ने चालक की साहता से कौटिल की साहता से नंदवंश का पतन किया और मौर काल की स्थापना की इस तरह से मौरस वहुज़ीं मौर साम राज की स्थापना किस्त का उल्ले इसी मिलता है कि इसके साथ इलावा यह संस्कित भाषा का ग्रंथ है यह यह संस्कित भाषा का ग्रंथ है संस्कित से इसका हिंदी में अन्वाद हिंदी में अन्वाद अनुवाज 1878 में भारतेंदू हरिष्चन ने की थी भारतेंदू हरिष्चन ने इसका हिंदी भाषा में 1878 में इसका हिंदी भाषा में अनुवाज किया था तो दोस्तो इस में कला का उलेक तो नहीं है लेकिन जो पीछे मेंने रास्तरंगड़ी बताई थी जो मिस हो गया है तो रास्तरंगड़ी की बात करता है तो रास्तरंगड़ी में पीछे हो गया मिस हो गया था तो रास्तरंगड़ी में कला का उलेक हुआ है मुखरूप से कश्मीर के कश्मीर के मंदिरों का उल्लिक मिलता है दियान रखेगा कश्मीर के मंदिरों का उल्लिक मिलता है कि कश्मीर के मंदिर किस तरह से बनाए गए थे इसका उल्लिक मिलता है इसके इलावा इसके इलावा जो मंदिरों में जो चितुर बनाए गए या मंदिरों में जो जो कलाकतियां बनाए गए इसेस ने बनाए गए घृत cur Half ले help नहीं मिलताए तो दोस्तो मेरी मेंने इतिहाथिन आपको जानकारी धी है जो उसी करें क्योंकि उनको अभी बहुत सीज़ें नहीं मिलनी हैं बहुत सारी नहीं चीज़ें मिलती रहेंगी जो लोग इलहाबात यानी प्रयागराज के जो इस्टुमेंट्स हैं वो मुझसे आफ लाइन भी जुड़ सकते हैं ऑनलाइन के लिए जो बाहर के लोग हैं जो ऑनलाइ जितने वीवर्स को जरू सब्क्राइब करें इससे उनको नोटिफिकेशन उनको समय समय मिलता रहें और कमेंट्स भी देवें कि क्या उनको कैसा विडियो लगा कम से कम उसको लाइक करें इससे हमारा उसला और बढ़ता रहें जैहिन धन्यवाद थच्राइब